नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आज फिर मैं नए वीडियो के साथ आई हूँ और मेरे वीडियो हमेशा मेरे जो दिल को छूते हैं, जो मेरी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड होते हैं। मैं हमेशा उन्हीं वीडियो पर अपने वीडियो बनाती हूँ और बहुत ही मैं रियलिस्टिक पे जाती हूँ। वो चाहे मेरा जीवन के बारे में हो या स्टार मेकर हो या मेरी लाइफ हो या मेरी एक्सरसाइज हो या मेरा खान पान हो या मैं क्या करती हूँ, क्या पसंद करती हूँ या मुझे क्या अच्छा लगता है, इस पर मेरे वीडियो रहते हैं। और मुझे परसों मेरे यूट्यूब का मेल आया कि उनको भी मेरे वीडियो बहुत पसंद आ रहे हैं और यूट्यूब आपको बहुत बहुत thank you, आपका परसों मुझे मेल मिला है। अब मैं आगे चलती हूँ कि आज मुझे बहुत दुख है, बहुत दुख है ये न्यूज़ सुनकर कि न्यूज़ में हमेशा कुछ ना कुछ टॉपिक होता है। लास्ट टॉपिक पे मैंने बोला था कि भाई सुशांत ने अगर सुसाइड किया है तो उसका क्या कारण है, वो डिप्रेशन में थे या क्या प्रॉब्लम थी या वो घर से अटैच नहीं थे, जो भी प्रॉब्लम होगी उस पर मैं पहले ही बोल चुकी हूँ अपने लास्ट वीडियो में। लेकिन इसके बाद फिर न्यूज़ आ गई, रेप हो गया, कई बार सुनिए, हाँ, हर न्यूज़ में हर दूसरे दिन रेप हो गया लड़कियों का। इसके बाद एक नया टॉपिक शुरू हो गया, दंगे फसाद हो गए, फिर वो ड्रग्स पे हो गया, ड्रग्स केसेस हो गए। तो ये सब जो है ऐसी चीज़ें सुनकर दिल को बहुत दुख लगता है। लेकिन मैं किसी भी पॉलिटिकल इशू या मैं किसी के बारे में बात नहीं कर रही हूँ। ये मैं अपना रिलेटेड जो मेरे जज्बात हैं, जो मुझे फील हुआ है, जो मुझे लगता है, मैं सिर्फ उस पर बात कर रही हूँ। तो मेरा कहने का मतलब है कि आप जो है बच्चों को ऐसे संस्कार दीजिए, ऐसी चीज़ें दीजिए कि बच्चे आपके बड़े होकर बिगड़े नहीं। अगर फादर शराब पिएगा तो बच्चे ज़रूर शराब पिएंगे, अगर माँ बहुत लड़ाई झगड़ा कर रही है तो आगे चल के जो है लड़की और उसके बेटे भी लड़ाई झगड़ा ज़रूर करेंगे। ऐसा चीज़ें होता है जो आप बच्चे को दिखाते हैं, बच्चा आगे वही करता है। कई बार आपस में पति पत्नी में बहुत वाद विवाद झगड़ा हो जाता है और सबके घरों में होता है, मेरा भी कई बार होता है, तो इससे कोई भी नहीं बच पाया है और ये चलता ही रहता है। कई बार जो है दो लोग अलग अलग घरों से आते हैं और व्यूज़ बहुत अलग होते हैं, इसलिए झगड़े की संभावना लगातार बनी रहती है पति पत्नी में स्पेशली। और इसी के साथ साथ मैं कहती हूँ बच्चों को अच्छी चीज़ बताइए, बच्चों को अच्छा संस्कार दीजिए। अगर आप बच्चों को अच्छा संस्कार देंगे तो होता क्या है कि बच्चे बड़े होकर इस ड्रग्स में या कोई गलत कामों में नहीं पड़ते हैं। जो गलत काम वो बड़े होकर गलत काम उन, उनसे हो जाता है, वो चाहते नहीं है, लेकिन धोखे से गलती से उनसे वो गलत काम हो जाता है। इसी के साथ साथ आप बच्चों को ये शिक्षा दीजिए कि अब आप बड़े हो रहे हैं, जैसे ही जैसा बच्चा फिफ्थ क्लास सिक्स क्लास में जाता है, आप बच्चों को अच्छी शिक्षा दीजिए कि अब आप बड़े हो रहे हैं बेटे, अब आप देखिए आप में बॉडी में चेंजेस आ रहा है, आप जो हैं कहीं भी जाएंगे तो आप हमारे साथ जाइएगा, अभी अकेले मत जाइए, अभी आप छोटे हैं, कोई आपको टॉफ़ी दे रहा है, चॉकलेट दे रहा है तो आपको उससे चॉकलेट टॉफ़ी नहीं लेना है, आपको उसका दिया हुआ पानी या कॉफ़ी या चाय जल्दी नहीं पीनी है जब तक कि वो कोई विश्वास पात्र या खास नहीं हो। इन छोटी छोटी बातों का ध्यान देना है और इसी के साथ साथ बच्चों को बहुत पूजा पाठ की और भी थोड़ा ध्यान लगाना है कि बच्चे घर में पूजा पाठ, भगवान का ध्यान करें। इससे भी हमारी जो मानसिक शांति है, जो घर का एटमॉस्फेयर है अच्छा होता है। और अभी जैसे देखिए लोग कहते हैं वो बड़े घर का था, उसकी हाई सोसाइटी थी, इसलिए उसने ड्रग्स ले लिया और ये तो छोटे घर का है। ऐसा कुछ नहीं है, बड़ा घर हो या छोटा घर। आप अक्षय कुमार को देखिए, वो कितने डिसिप्लिन में चलते हैं, चार बजे उठकर योगा करते हैं और काफ़ी डिसिप्लिन, उनकी लाइफ पूरी डिसिप्लिन में है और आठ, साढ़े आठ, नौ बजे तक वो सो जाते हैं। तो ऐसी डिसिप्लिन लाइफ है, अच्छा खान पान है, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। मैं लास्ट वीडियो में भी मैंने बोला है कि खान पान पर बहुत असर पड़ता है। तो इसी तरीके से आप बच्चों को बताएंगे कि ये ड्रग्स है या कोई गलत चीज़ है या चरस है या गांजा है, ये गलत होता है। और शुरू से आप सेवेंथ एट्थ नाइन्थ क्लास से टेंथ क्लास से बता, बताना शुरू करेंगे, आप दसवीं क्लास से इन बातों के बारे में बताएंगे तो बच्चा कभी भी आगे हाथ नहीं लगाएगा। वो कहीं कॉलेज जाता है, इंजीनियरिंग कॉलेज जाता है, डॉक्टरी में जाता है या कहीं भी किसी भी कंपटीशन में जाता है, आगे ऑफिसर बनता है या जो भी बनता है, वो कभी इन चीज़ों में हाथ नहीं लगाएगा। इसलिए ये पेरेंट्स का काम है कि पेरेंट्स उनकी सही काउंसलिंग करें, सही चीज़ें बताएं और उनको सही से गाइडलाइंस दें। इसी के साथ साथ अब मैं आती हूँ कि मदर का भी रोल होता है, लड़कियों को छोटी छोटी चीज़ें बताएं कि अब देखो आपको कैसे है, अकेले नहीं जाना है, रात में छोटी ड्रेस पहन के नहीं जाना है, अपना ध्यान रखना है। अगर पार्टी में जा रहे हैं तो आप तीन चार लोगों के साथ जाएं और पेरेंट्स को फ़ोन नंबर देकर जाएं और कहाँ जा रहे हैं और उसी के साथ साथ वो जल्दी आए। ये सब माँ और पिताजी को, मदर का भी, मदर का रोल ज़्यादा बड़ा होता है और मदर को ये सब बता के बेटी को ब्रीफ करके भेजना चाहिए। और साथ ही साथ ये देखना चाहिए उसके दोस्त यार कैसे हैं, दोस्ती कैसी चल रही है, दोस्ती का बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। इन सब छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है। रात में कहीं नहीं जाएं, कॉलेज में है, अगर हॉस्टल में है तो हॉस्टल का ध्यान रखें, समय समय पे हॉस्टल में फ़ोन करते रहें, बच्चे पर निगाह रखें। अगर बच्चा जो है वो बाहर खेलने गया है, छोटा बच्चा है, तो आप बाहर कहीं पर भी बैठ जाइए और बैठने के बाद उस बच्चे पर ध्यान रखिए। बच्चों को रियलाइज़ मत कराइए कि आप लगातार उसको देख रहे हैं, लेकिन फिर भी अपनी निगाह में रखिए, क्योंकि बच्चा कई बार गलती से इधर उधर चला जाता है या खो जाता है, वो भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती कि बच्चा खो गया। फिर अपने घर की प्राइवेट बातें, पर्सनल बातें बाहर मत बोलिए कि मेरे पास इतना पैसा है, उतना पैसा है, हमारे पास तो ये है, मेरे हस्बैंड ये देखिए जेवर लाए हैं, ये रुपए पैसे लाए। इससे भी बच्चों की किडनैपिंग होने की संभावना बढ़ जाती है, डर खतरा बढ़ जाता है। तो ऐसी छोटी छोटी बातें अगर आप ध्यान में रखेंगे और आप जो है घर में मिलजुल कर रहेंगे, अच्छे से रहेंगे। और घर में ये ध्यान रखिए कि कोई कई बार रिपेयरिंग वाले आते हैं, रिपेयर करते हैं, नल रिपेयर वाले, कारपेंटर वगैरह कोई भी आया है, उनके सामने आप घरेलू बातें नहीं करें, घर में क्या है क्या नहीं है, कैसे करना है, हमने आज क्या किया या हम कहाँ जा रहे हैं, ये सब बातें भी मत करिए। और आज बच्चे अकेले रहेंगे, अगर आपके बच्चे अकेले घर में हैं तो किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने खास रिलेशन को बताइए, सबको बताने की ज़रूरत नहीं है कि बच्चे अकेले हैं घर में। इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके बच्चे बहुत सुरक्षित रहेंगे, अच्छे से रहेंगे और आने वाला समय भी आपका अच्छा होगा। स्पेशली माँ बाप को बच्चों को शिक्षा बहुत अच्छी देनी चाहिए। अगर आप अच्छी शिक्षा देंगे, अच्छी एजुकेशन देंगे, अच्छा उनका लालन पालन करेंगे तो उनका आने वाला भविष्य बहुत सुरक्षित होगा। और इसी के साथ साथ मैं एक बात बताऊँ कि मैंने, मैं काउंसलर हूँ, जर्नलिस्ट हूँ, मॉडलिंग भी मैंने बहुत की है, नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे मैंने बहुत शोज़ किए, मैं हमेशा बताती हूँ। तो मैं काफ़ी लोगों से मिलती हूँ और सबके मैं आइडियाज़ लेती हूँ, लेकिन मैंने जो देखा है कि ज़्यादातर जो केस होते हैं वो आपके जानने वालों के थ्रू ज़्यादा होते हैं। जो आपको जानते हैं, जो आपके घर में आते हैं, जो आपके रिलेशंस आसपास हैं या आपके अड़ोसी पड़ोसी हैं। इसलिए आप बच्चों को कहीं अकेला मत छोड़ें और अकेला ना छोड़ें, बच्चों को किसी के साथ ज़्यादा कोशिश करें नहीं छोड़ें, हमेशा बच्चों को अपने साथ रखें। और बच्चों की सुरक्षा जो है वो आप ही करेंगे और कोई नहीं करेगा, क्योंकि भगवान ने, वो भगवान हर जगह नहीं आ सकते हैं। भगवान ने माँ बाप को ही भेजा है कि आप अपने बच्चों की सुरक्षा करें और इसलिए आपका काम है, बच्चों को कोई भी तकलीफ़ होती है, कोई भी परेशानी होती है, कोई भी चीज़ होती है तो वो आपका काम है कि आप उसको कैसे दूर करें, कैसे उनकी समस्याओं को सुलझाएं, कैसे उनको देखें। आजकल की न्यू जनरेशन, न्यू मॉडर्न जो यंगर्स हस्बैंड वाइफ हैं वो बच्चे को बोलते हैं अब तो बच्चा हो गया, अब चलो ठीक है, आया पाल लेगी या कोई और देख लेगा या चलो क्रैच में छोड़ देते हैं। इनसे बच्चों को बचाइए, अपने बच्चों को खुद पालिए, अपने बच्चों को खुद देखिए और अपने बच्चों को खुद अच्छी शिक्षा दीजिए। उनके सामने कोई गलत काम ऐसा नहीं करें जो बच्चे पे इफेक्ट डाले। और इस तरह से आप छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपकी, आपके बच्चे सुरक्षित रहेंगे, आपका घर सुरक्षित रहेगा और आप एक हैप्पी फैमिली जो है आपके पास होगी। इसी के साथ मैं Chitra Johri, धन्यवाद।